Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे छः ब्रेड स्लाइसेस लिया हुआ है और उसके बाद मैंने यहाँ पे तीन ब्रेड स्लाइस ले लेती हूँ और एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी लिया हुआ है, देख सकते हैं आप। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्रेड पे ऊपर मैंने यहाँ पे पानी डाल लेती हूँ। देखिए अच्छे से चारों ओर से। चलिए ब्रेड को पलट लेते हैं नीचे की ओर और इसके ऊपर भी हम पानी डालेंगे ताकि ब्रेड जो है सॉफ्ट हो सके। देखिए थोड़ा सा ही पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है आपको। देखिए पानी डालने के बाद सारा पानी जो है इसे निचोड़ लेते हैं। देखिए सारा अच्छे से प्रेस करते हुए सारा पानी निचोड़ लेंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया हुआ, इस बाउल में छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें डाल लेते हूँ सारा ब्रेड को। देखिए चलिए सारा ब्रेड ऐसे ही चेक के जितना आपने ब्रेड लिया है उतना ही आप बना सकते हैं। आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे छः का ही इस्तेमाल किया हुआ है। अगर आपके घर में ज़्यादा लोग हैं तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं। आज यहाँ पे ब्रेड का दो अलग अलग रेसिपी बनाने जा रहे हैं, बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है और सिंपल भी है और बहुत ही मज़ेदार भी है, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा खासकर। देखिए मैंने यहाँ पे फिर से जो बचे हुए ब्रेड थे उनका भी ऐसे ही अच्छे से भिगो के पानी निचोड़ लिया हुआ है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक प्याज को जो है बारीक सा कट कर लिया था तो इसे भी डाल लेती हूँ। और एक शिमला मिर्च को भी यहाँ पे कट कर लिया था, इसे भी ऐड कर लेते हैं। आप कोई भी सब्ज़ी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चों के मनपसंद का। और थोड़ा सा धनिया पत्ता भी ऐड कर लेते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा जो है दो छोटी चम्मच जितना जो है लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेती हूँ। आप चाहे तो हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और चुटकी भर जितना जो है हल्दी पाउडर, एक आधी छोटी चम्मच जितना जो है काली मिर्च पाउडर ऐड कर लेते हैं। और यहाँ पे नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। देखिए सभी चीज़ें डालने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दो टेबल स्पून जितना जो है कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है, इसे भी इसमें ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद अच्छे से सारी सब्जियों को मिला लेते हैं। देखिए अच्छे से सभी चीज़ों को मिला लीजिए, एक डो जैसा बना लीजिए। देखिए परफेक्ट डो जैसा बन के रेडी हो चुका है। चलिए अब इसे बना लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे गैस पर एक पैन रखा है, थोड़ा सा तेल जो है गर्म होने के लिए रखा था, तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, देख सकते हैं आप। तेल गर्म हो जाने के बाद जो हमने बनाया था ब्रेड का मसाला वगैरह, चलिए एक छोटे छोटे जैसे जैसे पकौड़े जैसे भी आप डाल सकते हैं या फिर इसके टिक्कियाँ बना सकते हैं। आप कोई भी शेप यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे छोटे छोटे जैसे टिक्कियाँ बना रही हूँ। देखिए आप जैसा चाहिए वैसा आप बना सकते हैं आपके मन के अनुसार। देखिए आपके पसंद के अनुसार बच्चों को जैसा चाहिए वैसा आप मज़ेदार रेसिपी चाहते हैं बच्चे, इसलिए आप घर पे ऐसा मज़ेदार बना सकते हैं। बाहर का खाना अच्छा नहीं होता तो आप घर पे ऐसा बना सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा रोल जैसा भी बना लिया हुआ है, आप जैसा चाहिए वैसा आप बना सकते हैं। देखिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पे रखकर सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। देखिए ज़्यादा तेल भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, कम तेल में भी आपका जो रेसिपी snacks है बन के रेडी हो जाएगा। देखिए अच्छे से सारे फ्राई कर लेते हैं। डालने के बाद तुरंत ही इसको हाथ हिलाइए मत, पलटिए मत, बाद में थोड़ा सा दो मिनट हो जाने के बाद इसे पलट लीजिए ताकि दोनों ओर अच्छे से फ्राई हो सके। देखिए धीरे से अच्छे से एक चम्मच से साय से पलट लीजिए इसे। देखिए धीरे से अच्छे से बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार बनते हैं, चटपटे भी। देखिए अच्छे से धीरे से पलट लीजिए, एक दूसरे के चिपकेगा नहीं। देखिए मैंने यहाँ पे छोटे छोटे बनाए, आप चाहे तो बड़े टिक्कियाँ बना सकते हैं या फिर रोल बना सकते हैं इसके, या फिर पकोड़े जैसे भी आप बना सकते हैं।
बहुत ही सिंपल तरीके से हमारा ब्रेड की snacks जो है बन के रेडी हो चुका है। देखिए, अच्छे से पलट लीजिए, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। मीडियम फ्लेम पे रखकर ही आपको फ्राई करना होगा। हाई फ्लेम पे रखकर फ्राई करेंगे तो ऊपर का ही फ्राई हो जाएगा, अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी जैसा जो है फ्राई नहीं होगा, इसीलिए मीडियम फ्लेम पे रखकर अच्छे से थोड़ा सा समय लगेगा, मगर अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। देखिए, पलट लीजिए, ऐसे बीच बीच पे अच्छे से पलटते रहना होगा इससे। चलिए अभी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, क्रिस्पी भी लग रहा है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं एक जार से। देखिए, अच्छे से निकाल लीजिए। बहुत ही सिंपल, आपके मन में कुछ खाने के चटपटा खाने का मन कर रहा है तो आप ऐसा बना सकते हैं शाम के snacks के लिए, चाय के साथ वगैरह बना बना के खा सकते हैं। देखिए, या फिर आपके घर में कुछ मेहमान आए तो उनके लिए कुछ चटपटा चीज़ बनाना है तो आप यह बना सकते हैं, उनके लिए भी तो snacks बनाना है तो। देखिए, फिर से वैसा ही एक एक करके इसमें डाल लेते हैं। देखिए, धीरे से डालना होगा, नहीं तो तेल हाथ में छिड़क सकता है। आप इसे सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे सारा अच्छे से फ्राई कर लिया हुआ है। चलिए अगले वीडियो भी देख लेते हैं उसे भी कैसा बनाना है। पहले इसे टेस्ट कर लेते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है ना, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार, जैसे पकौड़े हैं ना बिल्कुल वैसे ही लगते हैं, प्याज के पकौड़े जैसे ही। देखिए अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो चुका है, देख सकते हैं अंदर भी क्रिस्पी है। इसे आप सॉस के साथ टेस्ट कर सकते हैं। वाह, कितना बढ़िया और टेस्टी क्रिस्पी बना हुआ है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, क्रिस्पी और टेस्टी मज़ेदार रेसिपी। चलिए अगले वीडियो भी देख लेते हैं, उसे भी कैसे बना जाता है। देखिए मैंने यहाँ पे चार जो है ब्रेड स्लाइस लिया हुआ है और एक maggi पैकेट लिया हुआ है। maggi को साइड में रख लेते हैं और जो ब्रेड्स है उसका जो ब्राउन वाला पार्ट है उसे कट कर लेते हैं। दे, देखिए अच्छे से, ज़्यादा नहीं कट करना है, सिर्फ ब्राउन वाला पार्ट को ही अच्छे से कट कर लेते हैं चारों ओर से। देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटी रेसिपी है, खासकर बच्चों के लिए तो बहुत ही बहुत ही फ़ायदेमंद का रेसिपी है और बहुत ही पसंद भी आएगा उन लोगों को। आप सुबह के नाश्ते के लिए या फिर शाम के snacks के लिए कभी भी आप बना सकते हैं। इसका आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं, इसे साइड में रख लेते हैं। जो maggi पैकेट है उसे निकाल लेते हैं, इसका अंदर का maggi. देखिए आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं या फिर कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके घर में कितने लोग हैं आप देख कर का इस्तेमाल करना होगा। देखिए मैंने यहाँ पे गैस पर एक कढ़ाई रखा है, इसमें एक टेबल स्पून जितना जो तेल डाल चुकी हूँ। उसके बाद थोड़ा सा लहसुन को कूट कर लिया था वो डाल लेते हैं। थोड़ा सा लहसुन कच्चापन जाने के बाद जो हमने यहाँ पे कड़ी पत्ता लिया हुआ है, उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक टमाटर लिया हुआ है बारीक कटा हुआ। चलिए प्याज को अच्छे से पका लेते हैं धीमी आंच पर। देखिए प्याज अच्छे से पक जाने के बाद जो हमने टमाटर कट कर लिया था इसमें डाल लेते हैं। देखिए अगर आपको और भी वेजिटेबल चाहिए तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा पत्ता गोभी या मटर वगैरह। थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं ताकि जो सब्जियां हैं वो अच्छे से पक सके। देखिए यहाँ पे अच्छे से जो टमाटर प्याज अच्छे से पक चुका है। चलिए इसमें यहाँ पे डेढ़ कप जो मैंने यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे इस चाय वाला जो कप होता है ना, उस कप से डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। इसको दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे अच्छे से उबाल आने तक। देखिए यहाँ पे अच्छे से उबाल आ चुका है जो हमने maggi लिया था। चलिए अब इसमें maggi डाल लेते हैं।
देखिए मैंने यहाँ पे maggi को तोड़ के डाल रही हूँ। मैं मैं यहाँ पे लंबे लंबे नहीं बना रही हूँ इसको। देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे चार हिस्से किया हुआ है। देखिए अच्छे से इसको पका लेते हैं। देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए सभी चीज़ों को। देखिए अच्छे से थोड़ा सा उबाल आ जाने जाने के बाद जो इसमें टेस्ट मेकर मिलता है ना, इसमें डाल लेते हैं। देखिए maggi टेस्ट मेकर इसमें डालकर अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास maggi मसाला है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मिनट इसे ढककर पकाना होगा आपको, ताकि अच्छा सा पक सके हमारा जो maggi है। चलिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, इसको निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पे अच्छे से दो मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारा जो maggi है वो बन के रेडी हो रहा है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चलिए अब गैस को ऑफ़ कर लेते हैं। हमारा जो maggi है वो बन के रेडी हो चुका है। देखिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया हुआ है, उसमें मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून जो है मैदा लिया हुआ है और यहाँ पे एक टेबल स्पून जो है कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है। अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ ताकि अच्छा सा तीखा चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा पानी डालकर इसका अच्छा सा एक घोल बना लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं बनाना है आपको, एक बढ़िया सा कंसिस्टेंसी का बैटर बना लेना होगा आपको। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए ज़्यादा पानी एकदम से मत डालिएगा, नहीं तो पतला बन जाएगा, इसीलिए देखिए कितना अच्छा सा हमारा जो बैटर है बन चुका है। देखिए अच्छा सा कोटिंग भी हो रहा है, देखिए स्पून पे जैसा। चलिए इसको साइड में रख लेते हैं। और मैंने यहाँ पे एक ब्रेड स्लाइस लिया हुआ है, उस ब्रेड को मैं यहाँ पे थोड़ा सा बेलन से क्या करूँगी, बड़ा करूँगी। देखिए थोड़ा सा पतला करना होगा आपको। देखिए हल्के हाथ से थोड़ा सा है, नहीं तो ब्रेड जो है टूट सकता है। देखिए मैंने यहाँ पे ब्रेड को अच्छे से सारे ब्रेड ऐसे ही कर लिया हुआ है। देखिए अच्छे से थोड़ा सा जो हमने बैटर बनाया था इसके ऊपर लगा लेते हैं। उसके बाद हमने जो maggi बनाया था इसके ऊपर अच्छे से देखिए स्टफिंग करना होगा। थोड़ा सा हम जो फिर से इसको गोल जो है हमारा था इसको लगा लेंगे और इसको अच्छे से चिपका लेंगे। एक रोल बनाना होगा आपको अच्छे से। देखिए उस रोल को जो हमने बैटर बनाया था उसमें डिप कर लेंगे और अच्छा सा कोटिंग कर लेंगे। देखिए डिप करने के बाद मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स लिया हुआ है, इसके अंदर भी डिप कर लेती हूँ सारे अच्छे से चारों ओर हमारा जो रोल है उसको ब्रेड क्रम्स लगा लेते हैं। चलिए इसको साइड में रख लेते हैं और सारे ऐसे ही बना लेते हैं। अगर आपको दूसरा तरीका भी बता लेते हैं, देखिए थोड़ा सा आप चाहे तो आपसे बेलन से नहीं बेलना है तो आप इसमें पानी में डिप करके थोड़ा सा ही इसका पानी निचोड़ लीजिए। देखिए थोड़ा सा दबा दीजिए, प्रेस कर लीजिए, पतला हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे कर रही हूँ, बिल्कुल वैसा ही करना होगा। अगर आपको वैसा करना नहीं पसंद है तो आप ऐसा कर सकते हैं दोनों तरीके से। देखिए अच्छे से फिर से हम जो maggi बनाया था इसके अंदर रखेंगे रखेंगे। देखिए यहाँ पे maggi bread roll recipe बना रही हूँ मैं यहाँ पे, बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप सुबह के नाश्ते के लिए बना सकते हैं। देखिए बच्चों को लिए भी आप टिफ़िन के लिए भी दे सकते हैं लंच के बॉक्स में। देखिए जैसे आप पहला किया तो वैसा ही करना होगा। थोड़ा सा जो हमने बैटर बनाया था इसके ऊपर लगा लेते हैं और इसको अच्छे से रोल करके बना लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे दो तरीके से बना लिया है, एक बॉल्स टाइप बनाया हुआ है और यहाँ पे रोल टाइप्स भी बना हुआ है। चलो इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे तेल भी ऑलरेडी गर्म हो चुका है। चलिए अब जो हमने बनाया था इसमें डाल लेते हैं और अच्छे से लो टू मीडियम रखकर अच्छे से फ्राई कर लेना होगा आपको। ज़्यादा हाई मत रखेगा नहीं तो जल सकता है।
Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सिंपल रेसिपी है और जल्दी से भी बन जाएगा। आपके घर में लोग भी ज़्यादा पसंद करेंगे, बार बार खाने का उनका भी मन करेगा। देखिए लो टू मीडियम रखकर अच्छे से फ्राई कर लेना होगा आपको। ऐसे ही हाथ मिलाते रहना होगा आपको, ताकि अच्छे से चारों ओर से फ्राई कर लीजिए। कि देखिए कितना अच्छा सा टेस्टी लग रहा है ना, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट और नरम, और अंदर भी maggi भी है, बच्चों को तो maggi बहुत पसंद होती है। चलिए हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए गैस को ऑफ कर लीजिएगा और एक एक करके निकाल लेते हैं इसको। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ना रोल हमारा, देखिए कितना क्रिस्पी बना है ऊपर से और अंदर से सॉफ्ट। जो बॉल्स भी देख लीजिए कितना बढ़िया सा बना है हमारा जो बॉल्स है। देखिए ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से नरम। चलिए अगर वीडियो हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए चलिए उसके साथ आप सॉस के साथ खा सकते हैं, फिर वैसा भी खा सकते हैं, फिर हरी चटनी के भी साथ खा सकते हैं। देखिए कितना गर्मा गर्म ही सर्व करना, कारण क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगता है गर्मा गर्म खाने से, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आपको कट करके दिखाती हूँ अंदर का भी कैसा बना हुआ है। देखिए कितना टेस्टी बना है ना, कितना यमी बना हुआ है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। देखिए कितना बना है ना। आपको कोई रेसिपी चाहिए वो भी हमें कमेंट करके बताना, हम बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए अगले वीडियो में।